हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे TYPES OF COROLLA। हम पहले कई लेक्चर्स में फ्लावर के पार्ट्स पढ़ चुके हैं और आप सभी को पता है कि कोरोला जो फ्लावर का एसेसरी ऑर्गन होता है और ये एसेसरी ऑर्गन फ्लावर को प्रोटेक्ट करता है और पॉलिनेशन के लिए इनके जो कोरल, कलरफुल कोरोला होता है किसी भी फ्लावर का, वो पॉलिनेशन के लिए, परागण के लिए कीटों को आकर्षित करता है। तो कोरोला जो है इसकी बहुत अहमियत है। सबसे पहली बात तो कि हम किसी भी फ्लावर के कोरोला को देखकर हम उस फ्लावर को आसानी से पहचान जाते हैं। एक तो फ्लावर का कलर, कलर और कोरोला के प्रकार। तो आज हम डिस्कस करेंगे TYPES OF COROLLA, कि कोरोला किस किस प्रकार के होते हैं और हम कोरोला को देखकर आराम से किसी प्लांट को इजीली कैसे पहचान सकते हैं। मुख्यतः कोरोला को हम दो प्रकार के कोरोला के टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। या हम कह सकते हैं कि कोरोला दो प्रकार का होता है, एक होता है आपका पॉलीपिटेलस और एक होता है गैमोपिटेलस। पॉली का मतलब है फ्री। जब कोरोला का जो एक भाग है उसे हम कहते हैं पेटल। जब पेटल आपस में फ्री होते हैं, मतलब जब वो एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं रहते, तो हम उसे कहते हैं पॉलीपिटेलस कोरोला। हम उसे कहते हैं पॉलीपिटेलस कोरोला। और जब वो आपस में जुड़े हुए रहते हैं तो हम कहते हैं कि गैमोपिटेलस, मतलब ये कोरोला जो है आपस में जुड़े हुए हैं। ये कोरोला जो है आपस में जुड़े हुए हैं तो हम उन्हें क्या कहेंगे? गैमोपिटेलस। गैमोपिटेलस को हम हिंदी में कह सकते हैं संयुक्त दली और पॉलीपिटेलस को कह सकते हैं पृथक दलीय। तो दो शब्द फिर हैं आपके, पृथक दली जब कोरोला आपस में फ्री हो और गैमोपिटेलस संयुक्त हो। अब इनमें दो शब्द और आ रहे हैं, एक है रेगुलर और इनरेगुलर, रेगुलर और इर्रेगुलर। देखिए तो हम पहले पॉलीपिटेलस केरला को, कोरोला को देखेंगे। देखो जो रेगुलर हैं, ये क्या है, ये आपस में जो रेगुलर कोरोला हैं ये एक्टिनोमॉर्फिक हो सकते हैं, अधिकतर ये एक्टिनोमॉर्फिक हैं और इनको आप देख बांटोगे तो दो बराबर भागों में बढ़ जाएँगे। फिर ये इरेगुलर कोरोला, तो जो पॉलीपिटेलस कोरोला है, पॉलीपिटेलस कोरोला के यदि हम प्रकार देखें तो ये रोसेसियस, कैसा हो गया, रोजेसियस कोरोला। रोजेसियस मतलब जो इसमें पहला टाइप है, आप थोड़ा ध्यान से देखिए चित्र में, रोजेसियस अर्थात गुलाबवद, जैसे कि गुलाब का जो फ्लावर होता है, जब इन गुलाब का फ्लावर का जो कोरोला का पैटर्न है वो कैसा है, इसमें पाँच या पाँच से बहुत, पाँच या पाँच से अधिक पेटल आपस में जुड़े हुए नहीं रहते और बिल्कुल स्पष्ट दिखाई देते, और इसके हर पेटल, हर पेटल में एक क्लॉ दिखाई देगा, मतलब वो ऊपर से चौड़ा होगा और नीचे से पतला होगा। तो एग्जाम्पल है इसका गुलाब। दूसरा है आपका क्यूसीफॉर्म कोरोला। क्यूसीफॉर्म मतलब क्रॉस रूप। जब ये एग्जाम्पल है सरसों का, जो क्यूसीफॉर्म कोरोला है किसका एग्जाम्पल है, सरसों का। इसमें आप देखिए जो पीले कलर का आपको कोरोला दिख रहा है, इसमें चार दल आपस में क्रॉस बनाते हुए, एक दूसरे को क्रॉस करते हुए व्यवस्थित हैं। और इसमें हम प्रत्येक दल को यदि हम देखें तो जो दल है वो लिम्ब और क्लॉ में बहुत आसानी से हमें विभाजित होता हुआ दिखाई देता है। लिम्ब मतलब जो ऊपर वाला, उसका जो आगे वाला पोर्शन है थोड़ा चौड़ा होता है, नीचे वाला थोड़ा सा पतला हो जाता है, तो लिम्ब और क्लॉ में विभाजित है। इसमें आपका तीसरा है कैरियोफिलेशियस कोरोला। कैरियोफिलेशियस कोरोला ये कैरियोफिलेसी फैमिली में पाए जाते हैं। अधिकतर इनमें जो है नंबर ऑफ पेटल्स फाइव होते हैं और ये आपस में थोड़े से ऐसा लगता है हमको जैसे यदि हम इनको एक पेटल को देखें कि एक दूसरे से समकोण पर व्यवस्थित है। लेकिन और ये इसका एग्जाम्पल है कैरियोफिलियसी के मेंबर और डायंथस। अधिकतर अधिकतर जो डायंथस है वो गार्डन में लगा रहता है। फिर ये आपका है पेपिलियोनिशियस कोरोला। पेपिलियोनिशियस कोरोला जैसे नाम से ही है, ये मटर कुल का, मटर कुल का होता है और हम इसको कह सकते हैं हिंदी में तितलियाकार, क्योंकि इसका जो पेटल होता है वो तितली के समान होता है। और ये तितली के समान होने के बाद ये कैसा होगा, ये होगा आपका जाइगोमॉर्फिक, ये होगा आपका जाइगोमॉर्फिक। इसमें क्या है कि ये एक व्यास सम्मित है और पॉलीपेटालस है, लेकिन जितने भी ये सब है ये कैसे पॉलीपेटालस। तो हम आपको पहले जो है पेपिलियोनेशियस कोरोला को एक बार अच्छे से देखो, समझा देते हैं। ये पेपिलियोनेशियस कोरोला के जो तीन भाग होते हैं, इसमें ये पृथक दलीय, पहले तो ये पृथक दलीय, दूसरा इसका जो चौड़ा वाला पेटल होता है उसको कहते हैं स्टैंडर्ड, उसको कहते हैं स्टैंडर्ड। और स्टैंडर्ड के आसपास दो छोटे होते हैं, वो कहलाते हैं विंग्स, वो कहलाते हैं विंग्स या पक्ष। और सबसे अंदर वाले जो दो होते हैं वो बहुत क्लियर बाहर से नहीं दिखाई देते, वो कहलाते हैं कील, वो कहलाते हैं कील। तो इसके जो पेटल्स हैं उनको ये विशिष्ट नाम दिया गया है स्टैंडर्ड, विंग्स और कील, स्टैंडर्ड, विंग्स और कील। अब ये देखिए इसमें हमको जो फ्लावर दिख रहे हैं उनके भी ये जो इस चित्र में आपको पुष्प दिख रहे हैं उनके भी ये प्रकार हैं, ये हम देख सकते हैं। जैसे है ये आपका कैम्पेन्यूलेट, कैम्पेन्यूलेट फ्लावर या बेल शेप, बेल मतलब घंटे के समान जिसकी आकृति उसको हम कैम्पेन्यूलेट फ्लावर कह सकते हैं। इसमें जो पांचों ये सब जाइगोमॉर्फिक होंगे, ये कैसे होंगे, जाइगोमॉर्फिक हो सकते हैं और अधिकतर ये सब गैमोपेटालस होंगे। गैमोपेटालस मतलब जुड़े हुए हैं। तो इसमें देखो जो ये घंटे के आकार का फ्लावर बनता है कैसे बनता है, इसमें पांच पेटल, पांच दल या पांच पेटल आपस में जुड़कर एक घंटे की आकृति बना लेते हैं, बेल शेप आकृति बना लेते हैं। एग्जाम्पल कैम्पेन्यूलेट कोरोला का एग्जाम्पल है कस्कुटा, अमरबेल के जो अमरबेल के जो फ्लावर होते हैं वो कैम्पेन्यूलेट होते हैं। फिर है आपका इनफेंडिबुलम, इसमें हमको जो चित्र में दिख रहा है इनफेंडिबुलम, या हम इसको कह सकते हैं फनल शेप। देखो बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे एक फनल का आकार है, कीप शेप संरचना। तो ऐसा गैमोपेटालस कोरोला जो है ये आपका धतूरे का एग्जाम्पल दिख रहा है। आपको धतूरे का फूल दिख रहा है, एक तो धतूरे में भी होता है और आइपोमिया की कुछ स्पीशी, आइपोमिया में भी जो है खासकर आपका मॉर्निंग ग्लोरी, उसमें भी, सॉरी आइपोमिया जो है उसमें भी ये इनफेंडिबुलम कोरोला या फनल शेप कोरोला जिसको हम हिंदी में कहते हैं कीपाकार, बहुत क्लियर दिखाई देता है। ये गैमोपेटालस कोरोला का ही एग्जाम्पल है। आप देखिए जो पांचों पेटल हैं ये आपस में जुड़कर कीप के समान संरचना बना रहे हैं। किसके समान संरचना बना रहे हैं? कीप के समान। फिर है इस चित्र में आपको एक दिखाई दे रहा है साल्वर शेप्ड, क्या नाम है? साल्वर शेप्ड। चित्र में जो दिखाई दे रहा है उसका नाम है, ये देखो जो रेड, जो रेड कलर का है वो है आपका साल्वर शेप्ड, ये वाला। तो ये इक्सोरा का एग्जाम्पल है, इक्सोरा इसमें क्या है कि जो गैमोपिटेलस है, ये संयुक्त दलीय कोरोला एक नली की सहायता से, ये एक नली जैसे नीचे तो नली है और फिर ये जुड़कर और चपटा हो जाता है और ऊपर हमको इसके पेटल दिख रहे हैं, मतलब पेटल एक नली के शेप में पहले जुड़ रहे हैं और फिर हमको ऊपर इसके जो फलक है वो क्लियर पांच दिखाई दे रहे हैं। तो ये इक्सोरा और आपका कैथेरेंथस रोजियस, बारहमासी जिसको हम कहते हैं, उसके कोरोला भी सेल्वर शेप्ड होते हैं। कैसे होते हैं? सेल्वर शेप्ड। फिर है ये आपका एक रोटेट, रोटेट हिंदी में हम कहेंगे इसको व्हील शेप्ड कोरोला। कैसा है? व्हील के आकार का, चक्र के आकार का चक्राकार कोरोला। चक्राकार कोरोला जो है ये ऐसा गैमोपिटेलस संयुक्त दलीय कोरोला है जिसमें कि दल फलक, दल मतलब ये जो पेटल्स हैं ये अपनी एक ऐसे एक दूसरे से ऐसे लग रहे हैं जैसे कि हमको एक व्हील के समान संरचना दिखाई दे रही है, चक्र के समान संरचना दिखाई दे रही है। तो ये है रोटेट शेप। अब इस चित्र में देखिए हमारे पास ये जो पांच तरह के पेटल अभी हमने पढ़े, ये है आपका पेपिलियोनिएशियस कोरोला, एग्जाम्पल मटर कुल, मटर, पाइजम सटाइवम। इस तरह के क्वेश्चन एक एक नंबर वाले क्वेश्चन में आते हैं। पेपिलियोनिएशियस कोरोला जो है विशेष प्रकार का कोरोला है और ये मटर कुल का एक विशिष्ट लक्षण है। फिर यह है आपका कैम्पेन्यूल्यूट कोरोला, कैम्पेन्यूल्यूट घंटाकार कोरोला, इसका एग्जाम्पल है कस्कुटा। यह है इनफेंडिबुलम कीपाकार कोरोला, एग्जाम्पल है यहाँ पर दे रखा है धतूरा। यह है आपका रोटेट शेप कोरोला, चक्राकार कोरोला और इसका एग्जाम्पल है सदाबहार या विंका रोजिया, कैथेरेंथस रोजियस। फिर यह है आपका एक्सोरा। एक्सोरा में पेटल मिलकर एक ट्यूब लाइक की स्ट्रक्चर बना रहे हैं और ये ये है आपका सेल्वर शेप्ड, क्या हम क्या कहेंगे इसको, सेल्वर शेप्ड कोरोला। अब ये देखिए आपके यहाँ पर और भी कुछ प्रकार के कोरोला हैं जिनको हम एक बार थोड़ा सा देखेंगे जो हमारे रह गए हैं। देखो इसमें है मेन ये आपका ये है, इसको देखो बाइलेबिएट कोरोला। कौन सा है? बाइलेबिएट कोरोला, जिसको हम कहते हैं द्विओष्ठीय, क्या कहेंगे हम? द्विओष्ठीय नाम से भी विदित हो रहा है। द्वि, एक द्विओष्ठ मतलब दो ओष्ठ के समान संरचना दिखाई देती है। एक ओष्ठ ये रहा और एक ये रहा, तो दो ओष्ठ के समान संरचना दिखाई दे रही है। तो ये बाइलेबिएट कोरोला इसका एग्जाम्पल है। ऑसीमम, तुलसी का जो फ्लावर यदि आपने देखा हो तो इस ये बाइलेबिएट होता है, एक ऊपर वाला दल और ये नीचे वाला, मतलब ऊपर वाले दल मिल, तीन दल मिलकर ऊपर का लिप बनाते हैं और ये नीचे वाला लिप, तो ये बाइलेबिएट द्विओष्ठी कोरोला एग्जाम्पल है तुलसी। फिर है आपका पर्सोनेट कोरोला। पर्सोनेट कोरोला ये रन सबसे जो नीचे वाला है ऑरेंज कलर का, इसमें क्या है कि ये भी गैमोपेटलस कोरोला का ही संयुक्त दल का ये ही एग्जाम्पल है। इसमें ये जो दोनों इसके लिप्स हैं, इसके जो दोनों लिप्स हैं, देखो ये, ये जो इसके दोनों लिप्स हैं ये आपस में बहुत पास-पास आ जाते हैं, ये बहुत पास-पास हो जाते हैं और ऐसा लगता है जैसे कि ये दोनों मिलकर पुष्प का मुख्य द्वार बंद कर रहे हैं। तो ये इसका एग्जाम्पल है डॉग फ्लावर, इसका एग्जाम्पल है डॉग फ्लावर एंटीराइनम। क्या कहेंगे हम? डॉग फ्लावर एंटीराइनम। फिर है ये है आपका लिगुलेट कोरोला। ये देखो ये इसमें जो है ये वाला एक कोरोला है, ये लिग्यूल है, ये लिगुलेट कोरोला कहलाता है। ये वाले जो है ना ये एस्ट्रेसी मेम के मेंबर्स में मिलते हैं लिगुलेट कोरोला। इसमें क्या होता है, ये भी गैमोपेटलस कोरोला का एग्जाम्पल है। इसमें नीचे की ओर जुड़ा रहता है, मतलब पेटल पूरे आपस में जुड़े रहते हैं और फिर बिल्कुल चपटे हो जाते हैं, जैसे कि सनफ्लावर। सनफ्लावर ये जैसे यदि सनफ्लावर है तो सनफ्लावर के जो रे फ्लोट्स हैं, रश्मि पुष्पक, सनफ्लावर के जो रे फ्लोट्स हैं रश्मि पुष्पक, ये उदाहरण हैं लिगुलेट कोरोला का जीभिकाकार, इसको कहते हैं जीभिकाकार, मतलब ये हमारी जुबान के समान संरचना दिखाई देती है। तो बच्चों हमने आज पढ़ा TYPES OF COROLLA, और हम यदि किसी भी पुष्प को उसके कोरोला से पहचान जाते हैं तो हम उसको बहुत आसानी से पहचान जाते हैं। इसलिए ये आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्लांट्स के लिए TYPES OF COROLLA बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है।